हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है देरे स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 10th उडान बेच के 2nd चेप्टर पोलिनोमियल्स का पहला लेक्चर पहले लेक्चर में हम लोग बेसिक डेफिनिशन को जानने की कोसिस करेंगे और उसके लास्ट में हम लोग पोलिनोमियल्स जोके हमारे चेप्टर का नाम है पोलिनोमियल्स इसका मीनिंग समझने की कोसिस करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं तो हम लोग स्टार्टिंग करने से पहले इस पोलिनोमिल का एक बेसिक मतलब जान लेते हैं आगे हम लोग इसकी प्रोपर डेफिनिशन भी पढ़ने वाले हैं तो पोलिनोमिल एक्ट्वल में दो वर्ड से मिलके बनावा है एक है पोली और दूसरा वर्ड है नोमिल स bunun का मिनिंग क्या होता है देखूं पोली का मतलब मेनी मतलब और न तू को हम च्रिपने वाले मों तो इक से जादा चीज का बोलेंग लोनीबोलेंगे और नोमिल्सका मतलब होता है तर्म्स poly का मतलब होता है many anomials का मतलब होता है term एक-एक करके जम proper polynomial की definition पढ़ेंगे तब आप लोगों को अच्छे से के लिए हो जाएगा तो इसको start करने से पहले polynomial को तो हमारा बहुत बाद का topic होगा इससे पहले हम छोटी-छोटी कुछ definition से जो बार-बार हमारे use होने वाली है उनको हम एक बार पढ़ लेते हैं तो सबसे पहला तो दो terms से उनका meaning जानने की कोशिज करते हैं कि constants क्या होते हैं and variables क्या होते हैं तो देखो समझते हैं देखो constants का क्या मतलब होते है constant कुछ ऐसे symbols होते हैं mathematics के जिनकी value fixed रहती है कोई सी भी condition हो उनकी value change नहीं होती तो मैं क्या बोल सकता हूँ अभी मैं एक example से समझाँगा कि ऐसे कुछ basic symbols ठीक है जिनकी value क्या रहती है unchanged रहती है यानि कि बदलती नहीं है कोई सी भी situation हो in any condition अब इसका क्या मतलब हो उसको समझा देखो जैसे कि मैंने किसी question में 2 लिख दिया तो वो 2 ही जालेगा हाँ addition subtraction हो जाएगा तो वो हो सकता है कम माइंड हो के कुछ और बन जाए लेकिन कहीं पर 2 लिखागा तो 2 अपने आपनी बदल जाएगा अब यह बदलने का क्या मतलब है वो आपको variable में अच्छे से समझ में आएगा देखो जैसे minus 5 ले लिया even जो pi हम use करते है mathematics में वो भी क्या होती है इसकी value भी fix होती है जैसे कि minus का 3 by 2 हो गया या 5 by 7 हो गया तो यह सारे example ऐसे हैं जिनकी value क्या होगी question में change नहीं होगी income क्या बोलते है constants बोलते है इसके बाद में हम यह देखते है कि variables जिनको हम literals भी बोलते है इनका क्या मतलब है इसका मतलब अगर आप लोगों को समझ में आ जाएगा तो आप लोगों का concept सब एक चल में बिल्कुल अच्छे से clear हो जाएगा आगे के topics आप लोगों को वह तासनी से समझ में आने लग जाएगे तो वेडियेबल का मतलब है वेडि करना वेडियेबल एक वर्ड से बना वेडि करना और वेडि करने का मतलब होता है चेंज होना तो ऐसे को symbols जिनकी value change होती है अब इस change होने का क्या मतलब होता है वो समझो देखो जैसे मैं आप लोगों के लिए एक example से बताता हूँ मैं यहाँ बता देता हूँ इस example को तो देखो यहाँ मैंने बनाया एक rectangle यह rectangle की length है और यह rectangle की width मैं इसके spelling लिख रहा हूँ अभी ठीक है मैं इसके लिए symbol यूज नी कर रहा हूँ यह इसके width ठीक है और rectangle का जो area होता है वो होता है length multiply by breadth यह आप लोग यहाँ note का ले रहा नीचे ठीक है अब धान सा समझो जो अभी मैं जिस board पे मैं पढ़ा रहा हूँ मैं इसकी जो shape है यह भी कैसी है rectangle है आप लोग जिस mobile की screen पे या फिर computer की screen पे देख रहे हो उसकी भी shape कैसी होगी rectangular है इसके अलावा आप daily life में बहुत सारे examples और देख सकते हो उनकी भी shape क्या होती है जिसे कि आप लोगों का जो दर्वाजा होता है उसकी shape भी क्या दिखेगी आप लोगों को rectangular दिखेगी इन सब shapes के लिए length और width की value बदल रही होगी तो हो सकता है कि जो mobile phone है उसकी length और width क्या हो अलग हो और उसमें भी different different mobile की length और width क्या होती है अलग होती है लगातार बदलती रहती according to condition इसके साथ ही जिस paper पर आप लिख रहे होंगे उस paper की value जो size है वो भी vary कर दियोगी यानि उसकी length और width भी क्या हो रही है होगी बदल रही होगी तो यहां पर length और width क्या हो रही है बदल रही है तो इनके लिए हम symbols use कर लेते हैं जैसे length के लिए मैंने L यूच कर लिया और width के लिए मैंने B symbol यूच कर लिया तो क्या इन दोनों symbols की value हमेशा same रही है नहीं होगी जैसे कि इस board वाले case में देखे तो board वाले case में क्या होगा length और width fixed हो जाएंगे ठीक है केवल अकेला यही board होता तो उसके लिए L और B की value क्या है constant है बट दुनिया भर में क्या है rectangular shape तो बहुत अलग-अलग type की मिलेगी आप लोगों को तो सबके लिए L और B की value क्या होगी change होगी तो यहां मैं इसको बता सकता हूँ कि जो area of rectangle होता है जो की क्या होता है L multiply B वहाँ पे जो यह L और B है इनकी value क्या होती है change होती है according to condition condition क्या according बदलती रहती है तो यहां इन दोनों को हम क्या बोलेंगे variable तो variable basically क्या होगे कुछ ऐसे symbols होते हैं जिनकी value क्या होती है changeable होती है या change होती है according to situation according to situation I hope आप लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई होगे एक चीज़ और है जो बहुत important है आप याद रख सकते हो note है एक तरीके का तो देखो जैसे constants को हम mathematics के symbol से represent करते हैं वैसे ही क्या करते है variables को हम generally क्या करते है alphabet से represent करते है जैसे कि example के तोर पर मैं बता हूँ x लिख दिया y लिख दिया a minus ax लिख दिया या फिर z लिख दिया etc तो alphabet क्या होंगे वेरी करेंगे जैसे किसे question में x की value 3 है तो उस वाले case में क्या हो जाएगा value बदल के बन के 3 हो जाएगी किसी question में उसी x की जगा पर क्या हुआ 5 value है तो x की 2 value जो गए अब 3 भी हो सकती है और 5 भी हो सकती है तो value क्या करेंगे इसकी vary कर दिये तो I hope आप लोगों को variable का मतलब समझ में आ गया होगा एक note है वो समझ लेते हैं हम लोग कई बार क्या होता है कुछ constants ऐसे होते है जिनकी value भी क्या होती है alphabet से लिखी जाती है जैसे for example आप लोगोंने 9th में पढ़ा होगा एक gravitational constant g क्या मान पढ़ा होगा तो g क्या है एक variable वाला symbol हमने बनाया लेकिन इसकी value क्या होती है 6.67 into 10 power minus 11 तो जो कि एक constant value fix है तो हम बोल सकते है कई बार क्या होता है ऐसे इसी तरीके से आप लोग पढ़ोगे small c small c यहाँ g क्या है यहाँ मैं लिख देता हूँ gravitational constant है c क्या होता है speed of light speed of light in vacuum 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 मतलब जहाँ हवा भी नहीं होती ऐसी जगह पर जो speed of light होती है वो होती है 3 multiplied 10 power 8 meter per second अब इसका मतलब हो गया एक चौल में देखा जाए तो 30 करोड मिटर चलती है एक second के अंदर तो इतनी speed है speed of light vacuum में fix है यह value बदलेगी नहीं लेकिन हमने क्या किया speed of light को भी क्या कर दिया किसे symbol से denote कर दिया तो आप लोगों को ध्यान यह रखना है अगर वो especially बताता नहीं है कि यह वाला symbol किसके लिए यूज हुआ है तो क्या होगा वेरियाबल होगा लेकिन अगर वो सी लिखे बोल देता है किसी यहाँ पर speed of light की जगे पर यूज हुआ है तो हमें मानना पड़ेगा कि यह क्या है constant है तो I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी यह basic चोटी-चोटी definition थी जो हमने constants और variables की पढ़ लिया साथ में यह भी समझ लिया है कि कईवार क्या होता है constants को भी क्या किया जाता है variable के symbol से रिपर्जल किया जाता है लेकिन actual में यह क्या होते है constants होते इसके बाद में हमारे जो अगले दो और 14 पूरा होने वाला इससे अन्सर्टेनिटी के बारे में पढ़ना है मतलब कोई चीज फिक्स नहीं है निस्च्चित नहीं है उसके बारे में हमारे को पढ़ना है तो वो हम लोग probability में पढ़ते है इसके लाव gonna हमारे को figures के बारे में पढ़ना है इसके साथ ही अम लोग chapter number 12 में पढ़ेंगे, area के बारे में पढ़ेंगे, circle से related area के बारे में पढ़ेंगे इसके साथ ही एक branch और होथी है जिसमे आम variables के बारे में पढ़ते हैं रो constituents के बारे में पढ़ते हैं तो उस branch को ही क्या बोला हो या था, algebra तो algebra क्या है the branch of mathematics in which we study about constants and variables तो अभी हम लोग constants और variables के बारे में ही तो पढ़ रहे हैं हैनि यह समर लोग कि हम लोग math की कौनसी branch पढ़ रहे हैं अभी algebra वाली branch पढ़ रहे हैं I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी अब algebra वाली branch पढ़ रहे हैं हम लोग तो उसी से related एक छोटी सी चीज है वो हमें ध्यान रखनी है कि algebra expressions क्या होते है अब expression क्या होता है जो भी आप लोगों को चीज लिखी भी दिखी रही है ना उस लिखी भी चीज को हम क्या बोलेंगा expression मोलेंगे लेकिन algebra expression का क्या मतलब है algebra से अपने आप दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए कि algebra से related क्या होगा कोई expression होगा और algebra से related होगा इसका मतलब क्या होगा उसके अंदर कुछ variables दिखेंगे और कुछ constants दिखेंगे साथ में math पढ़ रहे हैं तो math के sign भी दिखेंगे प्लस माइनस मुल्टिप्लाइड दिवाइड तो यहनी algebra expression actual में क्या है combination है किसका variables का constants का और mathematical operators mathematical operators का मतलब है प्लस माइनस डिवाइड दिवाइड दिवाइड इन सबका जब command कर दिया जाएगा एक दूसरे के साथ connect कर दिया जाएगा तो जो expression दिखेगा वो क्या कहलाता है algebraic expression कहलाता है जैसे मेरे definition में लिखी है combination of variables and constants connected with the sign of fundamental mathematical operator fundamental mathematical operators क्या होते है प्लस माइनस मुल्टिप्लाइड को बोला जाते है यह basic mathematical operators है जो हर कोई perform करते है तो इन सबको combined कर लिख दिया जाता है तो क्या बनता है हमारा algebraic expression जैसे for example मैंने दो example यहां लिखे है 2x square minus 3y plus 7 अगर हम इस expression को देखे तो देखो यहाँ पे x और y तो यह तो क्या होए दो variables यूज होए इसके साथ ही 2 minus 3 और 7 2 minus 3 और 7 यह constants हमने यूज किये साथ में यहाँ पे operators को यूज किया है और इन सब को command करके लिख दिया है यह वाला देखो तो जो command करके लिखा है वो ही क्या कहलाएगा हमारा algebraic expression कहलाएगा जैसे इस वाले example को देखो तो यहाँ पे a और b यह तो a जो variable यूज होए इसके साथ ही 3 5 और minus 9 यह constants यूज हूए और साथ में multiply जोसे यहाँ पे multiply हैं दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में क्या है multiply है plus और minus क्या हूए sign यूज हूए इन सब को command करके लिख दिया तो यह भी क्या होगा हमारा एक algebraic expression होगा I hope यह चीज भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब अगला जो हमारा topic है वो है terms क्या होते है इसको भी ध्यान से समझना छोटे छोटे topics है हो सकता है इनके उपर direct कोई क्यासा नहीं पूछा जाए लेकिन basics अगर आप लोगों को clear करना है तो इनके बारे में आप लोगों को basic idea होना चाहिए तो देखो terms क्या होते है उसको समझने से पहले हम लोगों की example को समझते है तो देखो इस example में actual में क्या दिखरा होगा आप लोगों को पहले बाद तो यह समझ में आ गया होगा कि यहाँ यह example एक algebraic expression है क्योंकि यहाँ पर variable यूज हुआ है, constant यूज हुआ है, mathematical operator यूज हुआ है variable कौन सा, x यूज हुआ है, देखो इसके साथ इक constant 2, minus का 3, 4 और minus 7 यूज हुआ है साथ में, जो sign यूज हुआ है वह कौन से, इन दोनों के बीच में multiply यूज हुआ है इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में minus यूज हुआ है, फिर multiply plus, multiply minus यह sign को combined करके हमने इन सबको लिख दिया तो यह हमारा एक algebraic expression है मैं sort में लिख रहा हूँ, algebraic expression अब इस algebraic expression हुए, दान से समझना में क्या बोल रहा हूँ, उसके उपा language पे ध्यान देना जो भी plus और minus से अलग-अलग करके लिखे हुए यानि plus और minus से जो separated parts है, वो कौन-कौन से होंगे, वो देखो एक part यह रहा, plus और minus से separated, एक part यह रहा, एक part यह रहा और एक part यह रहा यानि यह चार part है, जो plus और minus से separated है, किसके इस algebraic expression के इन चारों parts को ही क्या बोला जाता है, terms बोला जाता है तो terms का simple मतलब क्या हो गया, यह parts होते हैं के algebraic expression के, जो plus और minus से separated होते है तो मैं definition भी लिख देता हूँ, parts of an algebraic expression which are separated by plus and minus sign, ठीक है, धान रखना है, इन सब को जब भी लेना है, हमें with sign लेना है, इसका क्या मतलब हुआ तो इसे example को देखते हैं, तो देखो, इसके parts कौन-कौन से होंगे, जिनको हम terms भी बोलेंगे, जो plus minus है, एक तो 2x cube हो गया, ठीक है, power 3 को हम cube पढ़ते हैं, एक हो गया 3x square, अब मैंने क्या बोला, कि हमें with sign लेना है, तो positive कहीं पर होता है, तो वो sign लगाने की जरुवत होती नहीं है, जिसके आगे कुछ नहीं है, लेकिन यहां पर 3x square, एक चुल में किसका है, माइनस का है, तो एक चुल में, वो होगा, term होगा, माइनस का 3x square, उसके बाद में क्या हो जाएगा, 4x हो जाएगा, आगे plus है, वो लिखने की जरुवत में है, साथ में क्या होगा, माइनस 7 होगा, यानि यह जो 4 parts में लिखे, यह एक चुल में क्या है, इस वाले algebraic expression के terms कहलाते है, I hope आप लोगों कोई चीज समझ में आगे होगी, इसको आप note कर लीजिए, next slide पर हम लोग types of terms को देखते हो, और आगे के जो भी definition है basic, वो समझने की कोशिस करते हैं, तो इसे note कर लीजिए, अब हम कुछ छोटी-छोटी basic definitions हो रहे हैं, उनको आगे देखने वाले हैं, तो देखो, अगला जो topic होगा हमारा, वो है like terms और unlike terms क्या होते हैं, यह बहुत important इसलिए है, क्योंकि आगे हम लोग क्या करने वाले हैं, जितने भी algebraic expressions के बारे में पढ़ने वाले हैं, या polynomials के बारे में पढ़ने वाले हैं, additional subtraction के लिए basic condition यह होनी चाहिए, कि जो terms है, वो like होने ही चाहिए, तो आप लोगों को अगर पता ही नहीं कि like terms क्या होते हैं, unlike terms क्या होते हैं, तो आप लोग समझ नहीं पाऊगे, इसलिए like terms और unlike terms का meaning समझने की कोशिस करते हैं, तो like terms ऐसे terms होते हैं, जिनके अंदर variables क्या ह हो, same हो, और इन variables की जो power है, जिसको हम exponent भी बोल सकते हैं, इनकी powers भी क्या हो, same हो, अगर दोनों same हो, powers भी same हो, और इसके variables भी same हो, तो ऐसे दो terms याद दो से ज्याधा terms को हम क्या बोलते है, like terms बोलते है, for example, जैसे, यहाँ पर मैंने इन दोनों का example लिकर, यहाँ पे variable क्या है, यहाँ एक साथ, यहाँ भी variable क्या यूज हो गहाँ एक साथ, यहाँ पे पावर कितनी है ज्यानकना जहां कुछ भी पावर नहीं दीवी है वहाँ पे पावर हमें कितनी माननी होती है वन पावर माननी होती है तो यहां भी वेडियबल की जो पावर है वो कितनी है यहाँ भी variable की power कितनी है तो क्या दोनों same दिख रहे हैं आप लोगों को तो हम बोल सकते हैं कि 2x और minus 3x दोनों के दोनों क्या होंगे हमारे like terms होंगे I hope यह चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होंगी जैसे यहाँ भी अगर हम देखें तो यहाँ variable क्या है y है इधर भी variable y यू जो है यहाँ variable की जो power है y की power 3 है यहाँ variable की power 3 है तो यह दोनों के दोनों terms भी क्या होंगे like terms होंगे I hope like terms का मतलब आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब बात करते हम unlike terms क्या होते हैं तो unlike terms के 3 category बना सकते हो आप लोग लेकिन powers क्या हो same हो, हो सकता है कि end, दोनों ही क्या हो, बोथ हा different हो, अब इन तीनों के example समझने की कोशिस करते हैं, वो तीनों case अगर कहीं पर बनते हैं, तो हम बोलेंगे unlike terms है, तो पहले क्या है, variable same है, लेकिन यहाँ पर variable की power 2 है, तो दोनों की power different है, तो मतलब यह दोनों के दोनों terms क्या होंगे, unlike term होंगे, धानकला कोमा से separated है, इसलिए इनको terms बोलने है, अलग-अलग terms है, फिर बाप करें, हम लोग की variable different हो, लेकिन power same हो, जैसे कि यहाँ पर एक variable यह ले लिया है, और यहाँ पर variable ले लिया हमेने, यह, तो देखो, यह variable x है, यह variable y है, दोनों में variable different है, लेकिन यह x की power 2 है, y की power 2 है, तो यहाँ पर power same ह लेकिन इनको हम अभी भी क्या बोलेंगे, unlike terms बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पर variables different है, ऐसा हो सकता है, दोनों ही different हो, जैसे कि 2x है, एक है minus का 3y square, तो देखो, यहाँ पर variable x है, यहाँ पर variable y है, यहाँ पर variable की power 1 है, यहाँ पर variable की power 2 है, तो यह तीनों cases कहीं पर अगर बनते है है, तो हम बोलेंगे, कि वो क्या होंगे, unlike terms होते है, अब हमने starting में देखा था कि इसको पढ़ना क्यों है, इसको पढ़ने का purpose क्या है, कि only like terms can be added or subtracted, अगर हमें algebraic expression का क्या करना है, addition और subtraction करना है, तो केवले like terms को ही क्या किया जा सकता है, add किया जा सकता है, और subtract किया जा सकता है, for example, कहीं पर अगर ऐसा लिखा गए, 2x minus 5x करने, तो simply जैसे normal addition करते हैं, वैसे करने, 2 में से minus 5 करेंगे, तो क्या करते हैं, एक positive है, एक negative है, तो बड़े number में से minus कर दो, तो 5 में से 2 minus किया, तो कितना है, 3, और x ऐसे कैसे आ गया, ठीक है, 5x minus 2x कितना बचा, 3x, लेकिन बड़ा sign किसका है, negative का है, तो minus का 3x आ गया, तो यहाँ देखो, अगर यही चीज ऐसे दे देता, 2x plus 3y, तो इसको हम आगे solve नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह दोनों क यह दोनों को समझ में आगे होगी, तो कभी भी अगर addition करना पड़े, तो केवल like terms का addition करना है, ऐसे नहीं करना है, कि जैसे 2x plus 3y, जैसे मैं यहाँ समझाने के लिए लिख दूं, कि तुम लोग ने इसको क्या कर दिया, 5xy कर दिया, यह ऐसे नहीं होगा, ठीक है, तो is not equal 5xy, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगे होगी, कि like terms or unlike terms क्या होते है, अब हमारा जो next topic है, factors क्या होते है, तो ध्यान सा समझने की कोसेश करना, तो देखो, factors का मतलब क्या होता है, each combination of the constants and variables which form a term is called a factor, इसका क्या मतलब होगा, कि जैसे हमारे पास क्या है, एक variable था, एक क्या एक जाम बोल दिया, उस term में, जब वो पहले अलग-अलग थे, तो वो जो combine करने से पहले जो हर एक पार था उसका, वो क्या कैलाता था, factor कैलाता था, ठीक है, जैसे example में, इससे example को समझा के, फिर में definition समझाता हम, फिर वापस example प्या होगा, तो देखो, जैसे कि यहां पर में रखा, minus 5 x square y, यानि actual में, इससे, minus 5 x square y, यह पहले अलग-अलग रहे होंगे, इन सब को combine कर दिया, हमने combine करके लिखा, तो यह पूरा एक term बन किया, तो combine करने से पहले, जो इसके parts थे, जिनको हमने combine किया था, उन parts को, अलग-अलग parts को, हम क्या बोल रहे थे, factors बोल रहे एक तो minus 5 और 1 x square y, तो यहाँ पर क्या होता है, इस minus 5 को क्या बोला, यानि हम बोल सकते है, minus 5 और x square y, दोनों को हमने combine किया, ठीक है, combine करने पर क्या बन गया, minus 5 x square y बन गया, लेकिन combine करने से पहले क्या था एक minus five था, एक x square y था, तो minus five और x square y, यह जोनों अलग-अलग जो लिखे वे होंगे, यह दोनों क्या कहलेंगे, factors कहलेंगे, तो यहापे क्या है, जो minus five यह constant है, तो इसको क्या बोला जाता है, numerical factor, या फिर constant factor भी बोला जाता है यह भी बहुत important है कि अब आगे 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 आम लोग next slide पर कुछ questions करेंगे तो उसमें आप लोगों को क्या बोलेगा वो कुछ बोलेगा नहीं वो बोलेगा कि इसका क्या बरता हो factors करके बताओ या coefficient बताओ आगे हम coefficient भी पढ़ने वाले तो जब कुछ भी नहीं बोल रहा है तो हमारे को हमेंसा क्या करना होता है numerical वाला जो factor होता उसी को लिखना हुआ वहां पे लिखना होता है तो इसलिए ध्यान रखना numerical factor का मतलब है constant वाला factor ठीक है इसके साथ ही जो यह वाला पार्ट है जैसा कि कितना बचावा पार्ट x square y यह भी अक्चल में तीन चीजों से मिलके बनाओ हो सकता है x, y और x दोनों को combined किया तो यह बने एक y है x square है एक पूरा x square y है तो यह जो शारी चीज़े इन सब को combined करने पे क्या बना था आपस में इन दोनों को combined करने पे यह बन जाएगा इन दोनों को combined करने पे यह बन जाएगा इसके साथ ही हम लोग क्या कर सकते हैं यह अकेला ले लो तो यह भी क्या बन जाएगा यह वाला पार्ट बन जाएगा तो इन सब को आपस में combined करने से क्या बनाता है तो यह सारे भी क्या है हम हमें लोगों को समझ में आ गया होगा is the back to KTV लिए जिनको हमने के किया था था फ्रेक तर्म बनाने के लिए वह अलग अलग जो separated थे उनको अमने क्या बोला था था यह रयना यह नहीं कि लिखा कि इच combination of that constant and variables variable or constant of each combination हर एक combination जिसको मिलाने पर हमें क्या मिल जाए एक तम मिलता है तो जैसे हैं एक combination तो minus 5 और x square y को मिलाने पर क्या हो गया एक यह भी हो सकता है कि minus 5 x square और comma y तो जब इन दोनों को मिला ओगे तो भी क्या बन जाएगा यह बन जाएगा तो minus 5 x square और y यह दोनों भी क्या है एक हमारे factors है जान जान रहा है जो constant वाला part है उसको हम लोग क्या बोलते है numerical factor बोलते है जो variable part वाला part है उसको हम लोग क्या बोलते है 1 x x क्योंकि किसी भी नंबर को 1 से multiply किया जाता है तो उसके उपर कोई भी impact नहीं होता है तो इसको क्या बोला जाएगा 1 x अब जिसे यहां पर minus y है तो इसको हम क्या बोल सकते है minus 1 multiply y तो जहां minus 1 लिखा है वहां पर तुम्हें कभी भी अगर समझना है अगर यहां पर इसका क्या पताना है यहां पर कौन सा factor था constant factor कौन सा था या numerical factor कौन सा था यहां पर minus 1 है यहां पर numerical factor कितना है 1 है I hope यह चीज़ आप लोगों के समझ में आ गई होगी यह चीज़े हमेसा याद रखनी है ठीक है और 2 जैसे एक constant और एक variable दोनों combine करके लिखे हुए बीच में कोई भी sign नहीं है तो वहां हमेसा क्या समझना है अपने को multiply समझना जैसे 2x लिखना क्या है तो यह चीज़े आप लोगों को दिखनी चाहिए जब तक यह चीज़े दिखेंगी नहीं तो आप लोग इसको क्या करोगे question में apply नहीं कर पाऊगे इसके साथ ही हमारा जो आप next topic हम स्टार्ट करते है वो है coefficients क्या होते है वो ध्यान से समझना इसके उपर एक दो बार questions पूछे हुए है तो coefficient का क्या मतलब हो समझो देखो any factor of a term is called the coefficient of the remaining term इसका क्या मतलब हुआ ऐसा समझो हमारे पास दो पार एक term था minus 5 x square y जैसे ये बोला इसके दो factor थे एक minus का 5 एक था x square y अब क्या बोला any term any factor जैसे ये minus का 5 factor या फिर x square y दोनों में से कोई भी लेलो कोई भी factor दूसरे का क्या कहलाता है coefficient कहलाता है यानि कि minus 5 वाला जो factor है वो x square y का coefficient है और x square y क्या है minus के 5 का coefficient मतलब की यही चीज मैंने लिखिए देखो any factor of a term किसी भी term के जितने भी factors होंगे उसका कोई भी एक factor बाकी क्या जो कुछ भी बच गया उस वाले part का क्या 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 जैसे example in 7x 7 क्या है is the coefficient of remaining part remaining part क्या बचा एक्स बच गया तो 7x का क्या है coefficient है उसी तरीके से minus 5x square y की बात करें तो यह पर जो 5 है 5 क्या है coefficient है किसका remaining part का 5 को छोड़के क्या बचा minus x square y तो यह लिखावा देखो 5 is the coefficient of minus x square y I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी इसका मैं एक और जैसे बना के बता हूँ अगर आप लोगों को बताना है कि coefficient of minus y बताना है तो minus y को छोड़के क्या बचेगा minus और y को छोड़ दिया तो 5 बचा और 1x square बचा तो coefficient of minus y कितना हो जाएगा 5 x square y I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ गई होगी next वाली slide पर coefficient से related हमनों कुछ questions solve करते हैं इसके साथ ही इससे related कोई भी एक दो note है वो भी हम समझने की कोशिस करते हैं इसको भी आप note कर दिजी अब हम देखते हैं कि जो अभी तक हमने पढ़ा है उसके उपर question के स्टाइब से पूछा जा सकता है तो हमारा question है write the coefficient of x square यानि कि यह कुछ questions मैंने 8 questions हैं लिखे इनमें हमें केवल किसका coefficient बताना है x square का coefficient बताना है तो सबसे पहले हमारे को क्या करना पड़ेगा वो वाला term पिक करना पड़ेगा जहां पर x square आ रहा है तो देखो जैसे कि यहां इस question मैं क्या करना है हर एक case में हमारे को x square का coefficient बताना है तो इसवाले question में क्या है x square कहां पड़ रहा है यहां तो x square का coefficient पूछा है तो x square को छोड़ के जो भी बच गया वो क्या होगा उसका coefficient होगा तो कितना होगा यहां पर प्लस का 7 और प्लस लिखने की ज़र्वत नहीं होती तो इस वाले case में x square का coefficient क्या होगा 7 हो जाएगा I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ गई होगी फिर यहां पर क्या है x square कहां आ रहा है यहां अब मैंने अभी अभी बताया कि अगर किसी भी number के आगे कुछ निदखाव और जैसा x square के आगे कुछ निदी रिखावा तो यहां पर हमेंजा क्या मानना है और यहाँ पर x square का coefficient क्या हो गया 1 हो गया यहां पर x square वाला terme कुन सा है यह और तो x square के साथ में क्या है Pi by 6 तो ये वाला क्या हो जाएगा Pi by 6 ये हमारा क्या होजाएगा coefficient हो जाएगा x² अब यहाँ देखो x² वाला term है नी कहीं पर x² दिखी नहीं रहा तो अगर मैं इसको ऐसा लिख दू तो कोई फ़रAK थोड़ी ना पढ़ेगा 0 multiply x square plus root 3x minus 7 तो यह कुछ नहीं था तो यह प्लस का था अब 0 multiply x square करोगे वापस से क्या हो जाएगा वह 0 ही होगा तो हम बोल सकते हैं कि यहां पर x square अगर term है नहीं तो यहां पर coefficient क्या होगा उसका 0 तो मैं लिख भी देता हूं ठीक है जहां x square वाला term नहीं होगा वहाँ coefficient बराबर कितना हो जाएगा 0 वह term है नहीं तो term actual मैं ऐसा समझ तकते हो कि x square multiply 0 का भी रहा होगा तो 0 के वह खतम हो गया होगा तो उसका coefficient x square के multiply में क्या रहा होगा 0 रहा होगा तो इसलिए बोल देंगे जहां पर कोई x square वाला term ज़रूरी नहीं है इस वाले case में x square पूछा है हो सकता है किसे अलग case में अलग कोई पूछे कि जो भी चीज जिसका भी coefficient पूछेगा अगर वह वाला term नहीं है तो उसका coefficient क्या लिखना है में इसा 0 लिखना है I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ गई होगी अब हम बात करते हैं जैसे यहाँ पे x plus 3 का cube दे रखा है तो अब आप लोगोंने 9th में पढ़ा होगा cube वाली identity पढ़ियोगी a plus b का cube क्या होता है तो मैं यहाँ पे direct इसको solve करके लिख रहा हूँ a plus b का cube होता है a cube यानि x cube plus b cube यानि 3 का cube plus 3 a square यानि a यहाँ पे क्यों है a है और b क्या है 3 है 3 a square b b कितना है 3 plus 3 a a कितना x और b square यानि 3 का square जब इन सब को combine करोगी तो देखो यहाँ पे क्या रहा है x cube आ रहा है हमें कोई लेना देना निया तो इसको solve भी नहीं कर देए यहाँ x3 की power 3 है तो यहाँ पे भी x square देए यहाँ पे only कितना x है तो इन 3ों से हमारे को कोई लेना देना ही निया हमें तो किसका coefficient चाओ चाइए X square का coefficient चीए वो हमें कहां मिलेगा यहां मिलेगा तो X square को इस वाले term को 339 Y square लिख सकते तो X square के coefficient में कितना है 9 है तो हमारा जो इस वाले case का जो X square का coefficient होगा वो कितना होगा 9 होगा I hope यह चीज भी आप लोगों के समझ में आगई जोगी अब अगले वाले question में हमें पहले इसको इस पूरे से क्या करना है multiply तो multiply करने का क्या तरीका होता है कि इसका हर एक term इसके हर एक term से multiply होगा पहले 3X square X square से होगा फिर 3X square minus 3X से होगा फिर 3X square minus 2 से होगा फिर यह 2X इन 3ो से होगा फिर माइनस का फोर इन तीनों से मल्टिप्लाई होगा तो एक तो तरीका है तुम पूरा मल्टिप्लाई कर लो बहुत बड़ा सा रिजल्ट निकाल लो फिर वहां से एक्स स्कॉयर को पिक करो अब मैं क्या कर रहा हूँ आप समझाने के लिए मुझे केवल वोई टांबस थाई है जो क्या हो एक्स स्कॉयर जो मैं आ रहा हूँ तो जहां-जहान एक्स स्कॉयर बन रहा होगा उन्होंस देख लेता हूँ दिखो 3x स्कॉयर है उसको x स्कॉयर से करेंगे x की पावर 4 बनेगा हमें मतलब नहीं हो से श्रकाय को जब x से करोगे ढpos XD और x ाकी पावर PGek से को बने का उससे को उससे करोगी दो करो 3 को पहले माइनस नूस्थ से करोगे blows यह मै ti recurłem यह माइनस मैंस हो जाएगा वह मैंने लिखानी है ठीक है वह आप लोग खुद सोल करके लिखना कि कितना होगा multiply का actually मैं multiply का question नहीं है यह question हमारा क्या है coefficient find करने का है फिर हम बात करें इसको इससे करें तो यहां पर कितना है plus का 2x है यहां पर plus x square x को x square से करेंगा x power 3 बने का उससे भी हमें कोई मतलब नहीं है फिर 2x को minus 3x से करेंगे तो यहां पर x और x क्या बन जाएगा x square जिसके हमें ज़र्वत पड़ेगी तो यहां पर यह plus का है minus का है तो minus का आएगा 2 को 3 से करेंगे तो 6 आएगा x को x से करेंगे तो x को x से करेंगे तो x square आगया I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ रही होगी फिर इसको इससे करेंगे तो देखो यहां पर 2x है यहां पर 2x है और 2x आएगा उससे भी हमें कोई मतलब नहीं फिर बात करें इसको इन तीनों से करना है तो देखो minus 4 को x square से करो तो यहां पर x square बन जाएगा तो कितना बनेगा minus 4 x square फिर इसको इससे करो तो यहां पर देखो only x बनेगा और इसको इससे करो तो एक constant बनेगा x वाला कोई term बने गई मतलब यह जो तीनों terms ऐसे थे जिससे हमारा क्या निकल के आएगा coefficient निकल के आएगा तो इन 2 2 2 है तो हम बोल सकते हैं तीनों की तीनों terms कैसे हैं like terms है अब 8 कैसे करेंगे तीनों minus के तो जब minus minus तीनों आपस में हो जाएंगे लेकिन sign final में क्या होगा minus 6 minus 6 minus 12 minus 4 minus 16 x square तो यहां पर x square का coefficient क्या होगा minus 16 तो I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगे इसको अच्छे से देखना अगर कोई चीज समझ में नहीं आती तो रिवाइंड करके देखना पहले खुद करना like terms अगर कहीं आ रहे हैं तो उनको आपस में एड करना है और उसके बाद में हम लोगों को आगे सोल करना करना इस्क्रेशन करेंगे पहले एक्स को ईक से करियगी मैं पर इन onton चाना यह ओन दोनों से करना यह माइनस का यहाई है वन को 1 से multiply करेंगे तो 1 आएगा फिर इस minus को इस minus से करना है तो यह minus का मैनस का यह क्या हो जाएगा multiply हो के plus हो जाएगा और 1 को 2x से करेंगे तो 2x आएगा हमें केवल किसका coefficient चीजिए x square का तो x square का coefficient कितना है minus का 2 तो इसका answer कितना हो गया minus का 2 हो सकता है इन question को क्या की अजा सकता है आप लोगों को mcq बना की दिया जा सकते the भी चीज आप लोगों को समझ में आगए जोगी अब next question करते similar question है पहले इन दोनों इसको दो को इन दोनों से multiply करना है फिर इसको इन दोनों से करना है 2 को x square से करेंगे 2 x square आएगा फिर 2 को minus 5 से करेंगे तो यह plus का यह minus का यह फिर इस minus को इस plus से करेंगे तो minus का यह जाएगा 3 आगया और x square x square तो power कितनी हो जाएगी total 4 हो जाएगी फिर यह minus का यह भी minus का यह तो plus का हो जाएगा 3 को 5 से करेंगे 15 आएगा और x square ऐसे कैसे चलता रहेगा अब x square वाला चाहिए तो इन दोनों से पिक करना पड़ेगा पहले तो यह दोनों 8 हो सकते हैं तो क्या हो जाएगे 17 x square 2 x square और 15 x square और यहाँ पे क्या बचा minus 10 minus 3 x power 4 लेकिन हमें तो x square का coefficient चीए तो वो कितना होगा 17 तो यह 17 हमारा क्या हो गया I hope यह चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी इसको भी आप note कर लीजिए next right में हम लोग जो हमारा last topic होगा आज का वह है polynomial की definition समझने की कोशिस करेंगे तो इससे note कर लीजिए अब हम देखते हैं हमारे इस lecture का last topic जो है polynomial का meaning क्या होता है उसकी proper definition कैसे लिखी जाएगी और actual में polynomial क्या होता है polynomial का मने meaning एक basic meaning जान लिया तकि ऐसा कोई expression जिसमें बहुत सारे term होंगे उसको क्या बोलते थे polynomial जो की दो वर्ड से मिलके बनावा है poly और noemials poly यह निमेनी और noemials यह निए term बट actual में polynomial को कैसे समझेंगे कि कौन सा LGBT expression polynomial होगा कौन सा नहीं होगा उसको समझने के लिए हम दो एक्जामपल्स देते हैं देखो एक्जामपल्स को ध्यान से समझता अगर एक्जामपल समझ में आ गए आप लोगों के तो आप लोगों को प्रोपर definition है यह चुल में लिखने का तरीका है आप लोगों को इसके कभी रट्टे नहीं मारने तुम्हारे को केवल समझना है कि इसको लिखा कैसे जाते हैं यहां से कोई समझा चुका हूं और अगर कोई आएगा तो हम नेक्स स्लाइट पर हम लोग कुछ क्योंस भी इसके करने वाले तो देखो हमारा यह है दो एक्जामपल्स में लिखें पहले तो मुझे बताओ कि यह दोनों के दोनों पहले दोनों के दोनों के लिखेंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा पहले दोनों के अंदर वेरियेबल्स को पिक करो उनको देख लो कौन-कौन से फिर उन variables की power नकालो, अब उसके बाद में हम समझते ही कि फिर क्या होगा, तो देखो, यहांपे variable x है, यहांपे variable x है, यहांपे variable कुछ भी नहीं, तो आप चाहो तो यहांपे variable क्या मान सकते हो, x की power0 मान सकते हो, क्यों, क्योंकि x की power 0 का value कितनी होती है 1, किसी भी number की power 0 होगी तो उसका answer हमेशा क्या आएगा 1 आएगा तो 5 multiply 1 करोगे तो 5 ही आएगा कोई भी फरक नहीं पड़ेगा तो यहाँ पर variable कुछ था नहीं ठीक है यहाँ पर cross कर दिया यहाँ variable की power कितनी है 3 आप लोगों ने पढ़ा होगा कहीं पर भी square root दियावा है square root का मतलब होता है power actual में 1 by 2 तो यहाँ पर variable की power कितनी है 1 by 2 दे रखे यहाँ पर variable था नहीं अगर मान लिया कि x की power 0 रहा होगा तो variable की power कितनी है 0 जाँ कोई variable है नहीं तो उसकी power कितनी लेनी है 0 लेनी है फिर यहाँ भी करके देखते है फिर दोनों में difference फता करते है कि क्या आ रहा है यहाँ पर variable की power 2 है यहाँ पर variable की power x की power 1 है यहाँ पर variable इनी है तो इसकी power 0 है इन दोनों में difference क्या है उसको समझने की कोसिस करना दोनों की दोनों algebraic expression तो है बट यहां पे जो variables की power आ रही है यह friction में भी आ रही है even ऐसा भी हो सकता है कि negative में भी आ जाए जैसे यहां पे मैं एक और लिख देता हूँ 1 upon x square ठीक है यह आप लोगों के लिए visible होगा कि इतना छोटा देखो मैं लिख देता हूँ 1 upon x square यहां है यह तो x square जब उपर जाएगा तो क्या बनेगा x की power minus 2 तो यहां पे 1 upon x square वाला जो term है जो last में यहां लिख देता हूँ इसकी जो power होगी वा x की क्या होगी variable की यहां पर भी variable x है और power कितनी है minus यानि इस वाले example में क्या हो रहा है जो variables आ रहे है इस algebraic expression में उनकी power negative भी मिल रही है positive भी मिल रही है fraction में भी दिख रही है 0 भी दिख रही है लेकिन यह वाला जो expression है इस expression में आप लोगों को जो power है वो non negative दिख रही होगी या फिर whole number दिख रही होगी 0, 1, 2, 3, 4, 5 तो यही से हमारी definition बन दिए definition क्या है कि ऐसे algebraic expression जिसमें variables की power हमेशा क्या हो whole number हो तो मतलब यह वाला जो algebraic expression है यह वाला algebraic expression polynomial नहीं है लेकिन यह वाला algebraic expression क्या है polynomial है तो polynomial की definition क्या बना सकते हो यहाँ पर लिख सकता हूँ तो ऐसा algebraic expression जिसमें मैं समझाने के परपत से बना रहा हूँ आप लोगों को कोई question यह नहीं पूछेगा definition की what is polynomial ठीक है समझ में आना चाहिए जिसले मैं इसकी language को Hindi English Mix में लिख रहा हूँ ऐसा algebraic expression जिसमें सभी variables की power सभी variables की power powers whole number हो whole number मतला 0,1,2,3 हो यानि कि fraction में नहीं हो और minus में नहीं होने चाहिए ठीक है तो point में नहीं होने चाहिए fraction में नहीं होने चाहिए minus में नहीं होने चाहिए के बल whole number होने चाहिए 0,1,2,3,4,5 ऐसे तो ऐसा algebraic expression को क्या बोलते हैं polynomial बोलते है ऐसा algebraic expression जिसमें सभी variables की power क्या whole number हो क्या कहला पहा है polynomial कहला पहा है I hope यह चीज़ आप लगो के समझ में आ गई होगी एक और छोटा सा note है उसको भी समझ लेते यहाँ पे जो आप polynomial हमने बनाया है इस polynomial को क्या है एक नया तरीके से लिखेंगे झाफ भी नही है अपर variable की पावर3 है यहाँ पर variable की पावर1 है यहाँ पर कुछ मिरीबल ही नहीं है तो variable की पावर 0 है क्या 3 के 3 के अंदर variable whole number आ रहा है यहाँ पर variable की पावर 0 आ रही है तो यह वाला यहब大 Ben polynomial तो होगा जब यह polynomial है तो इसको लिखे हो कैसे इसमें variable क्या यूज हुआ है X तो इसको लिखने का तरीका होता है ऐसे PX लिख दिया PX के जगा अपलोग GX भी लिख सकते हो UX भी लिख सकते हो इसको read क्या करेंगे polynomial in X इसको क्या पढ़ा जाएगा polynomial in X अगर यहां पर variable Y लिखा हो तो polynomial in Y बोलते हैं यह पी लिख देते या GY लिख देते हैं जैसे यहां पर मैंने एक और एग्जम पर लिखा है तो यह क्या है हमारा एक polynomial है क्यो है क्योंकि यहां पर सभी variables की power क्या है whole number आ रही होग है यहां पर 2 आ यहां पर 1 यहां पर 0 है इसको कैसे लिखेंगे, जैसे मैंने लिख दिया f, small f और t, t यहां पर क्या है, variable है, जो भी variable तुम यूज करोगे, इसको क्या करना है, bracket में लिख दो, और polynomial को कुछ नाम दे दो, जैसे f, p, वगेरा नाम दे दो, तो इसको f t बराबर, 3 t square, plus 5 t, plus 3, यह क्या है, एक polynomial है, in t, i hope, यह चीज़ आप लोगों के समझ में आ गई हूगी, जो भी variable होगा, उसको हम bracket में लिख देंगे, इसके बाद में, जो polynomial अभी तक हमने पढ़ा है, इसको standard form में लिखते हैं, कि proper तरीके से कैसे लिखा जाएगा, तो देखो, एक algebraic expression, अगर कुछ इस form में लिखा हूँ है a n x की power n, a n minus 1 x की power n minus 1, a n minus 2 x की power n minus 2, a 2 x square, a 1 x 1 x की power 1, ठीक है, प्लस a note, अभी a note x की power n, यह आप लोगों को हो सकता है, confuse करो, इसको confuse करो, होने ही निए, इसको समझो देखो, क्या हो करना है हमारे को, एक मैं पोलिदोम में लिख रहा हूँ, p x बराबर x की power 5, प्लस 4 x की power 2, minus 3 x, sorry, 4 x की power 4, 3 x cube, minus 7 x square, plus 9 x, और plus का 5, अब द्यान से समझना, इसको, और इसको compare करोगे, तो आप लोगों को बड़ा आसानी से समझ में आ जाएगा, यहाँ क्या हो रहा है, पावर पहले कितनी है 5, फिर उससे 1 कम होई, फिर उससे 1 कम होई, फिर उससे 1 कम होई, फिर लास्ट में 0 होगे, यहाँ देखो, अब standard form में लिखना है, तो power fix तो करने सकते हैं, तो यहाँ पे highest power कितनी मानली, n, फिर उससे 1 कम, n minus 1, फिर n minus 2, ऐसे होते होते, last में 2 हो जाएगी, फिर 1 हो जाएग वह 1 स्टेंदर्ट फोरम बना रहा हूं मने एक एक्जांपल यह ता पाव डिकीर्जिंग और्समें मैं लिखिया 7 यह यहां पर x square के coefficient में क्या है, x की पावर 5 के coefficient में क्या है, 1 है, यहां पर वही coefficient की जगह पर क्या आगया, x की पावर, sorry, xn आगया, अभी xn कुछ भी हो सकता है, ठीक है, 1, 2, 3 से लेके, मतलब कोई भी real number हो सकता है, तो यहां पर second point भी हो, यहां पर a, not a1, an, a2, up to an, यह सब क्य है, real numbers है, कोई भी real number हो सकता है, जैसे यहां पर इस वाले case में, वो real number कितना 1 है, जैसे यहां पर उससे एक कम पावर, यहनी, an-1 है, ठीक है, वहां पर उसकी जगह पर कितना 4 है, फिर यहां पर an-2 की जगह पर कितना है, minus का 3 है, I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आरी हो होगी, ठीक है, यह जो form होती है, जिसमें हम decreasing order में लिखते है, variables की power की decreasing order में, इस form को अम standard form या general form बोलते है, किसी भी polynomial को अगर लिखना है, तो हमारे को हमेसा क्या करना है, उसके general form में final answer लिखना पड़ेगा, I hope यह चीज समझ में आ गई होगी, इसके बाद में यहां पर condition क हो गया, क्योंकि X AN 0 हो गया, तो यह पूरे को 0 कर देगा, तो highest power N minus 1, तो अगर हम इस polynomial को N power वाला polynomial बोले है, जिसको बोले जाता है, N degree का polynomial, अब degree क्या होती है, हमारे next lecture का topic यह होने वाला, degree क्या होती है, अभी मैं एक basic idea दे देता हूं, किसी भी polynomial की जो highest power होगी, जैसे हां highest power कितनी है, 5, तो इस power 5 क्या है, जो 5 है, हमारी इस पूरे polynomial की क्या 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 देगरी क्या होती है, I hope यह चीज़ आप लोगों को याद रहेगी next lecture के लिए, तो इसके अंदर क्या है, कि अगर यह पूरा 0 हो जाता मालो, यह पूरा 0 हो जाए, तो अब highest power कितनी है, जो 0 नहीं होना चाहिए, तो यह इसे लिए बोला है, कि ऐसा यह वाला expression, जहाँ पर an not equal 0 हो, a not, a1, a2, up to an, यह वाले सारी real numbers हो, तो यह क्या कहलाता है, power of x इसे non negative, और साथ में भी ध्यान रखना है, भाई, polynomial होने की condition नहीं भूलनी है, में polynomial होने की condition क्या होती है, कि जितने भी variables होते हैं, उन सब की power क्या होनी चाहिए, whole number होनी चाहिए, non negative integer, मतब ऐसे integers होने चाहिए, जो negative नहीं होने चाहिए, यह whole number होनी चाहिए, 0, 1, 2, 3, 4, 5, तो अगर यह तीनों condition कहीं पर satisfy हो रही है, जो सबसे highest power वाला coefficient है, वो 0 नहीं हो होना चाहिए, सारे coefficient, real number होनी चाहिए, और साथ में सभी variable की power क्या होनी चाहिए, powers of, power of x इजे, non negative integer, whole number होनी चाहिए, तब हम बोलता है कि यह वाला जो polynomial है, वो क्या कहलाता है, मतलब इसको क्या बोलेंगे, हम polynomial बोलेंगे, of degree n, degree n का क्यों बोला है, क्योंकि highest power कितनी है, 5 है यहां पर n है, इस वाले case को, हम इस वाले polynomial क्यों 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 बोलेंगे, यह वाला polynomial है, in x से, of degree 5, क्यों, यहां पर ध्यान रखना है, यह मैंने blank जगे छोड़ी है, यहां पर 0 नहीं है, तो यह वाला polynomial क्या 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 लाएगा, degree 5 का polynomial क्यों क्योंकि इसमें तीनों condition satisfy हो रह है, साथ में, यहां पर जो x highest power है, उसके coefficient, उसका coefficient 0 नहीं है, इसके अलावा सभी variable की power क्या है, integer दिख रही होगी, कौन सा वाला integer, non-negative integer दिख रहा होगा, यह तीनों condition satisfy होगी, तो अब इस वाले polynomial क्यों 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 सकते है, polynomial of degree 5 वोल सकते है, इस वाले को polynomial of degree n बोला है, तो इसी को हमने standard form में कैसे convert कर दिया, यहां convert कर दिया, I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आगई जोगी, अब हम terms के बारे में पढ़ चुके, तो terms क्या होते है, किसी भी expression के जो plus minus से separated parts होते है, उनको terms बोलते है, तो यह वाला एक term होगा, यह पूरा term होगा, यह पूरा term होगा, तो यह सब क्या क्या कहलाएंगे, an, x की power n, an minus one, x की power an minus one, यह सारी के सारी क्या कहलाते है, terms क्या बोला है, इसके अलावा, x कीई power n के musical में क्या है, multiply में क्या am x की पावर n-1 के multiply में क्या है an-1 है तो x की पावर n का coefficient क्या होगा an होगा x की पावर n-1 का coefficient क्या होगा an-1 होगा x की पावर n-2 का coefficient क्या होगा an-2 होगा तो उसी तरीके से an, an-1 up to an, a1, anode यह क्या है coefficients है किसके x की पावर n का coefficient क्या होगा AN होगा, X की पावर N-1 का कोफिशन क्या होगा, AN-1 होगा, और X, यहां पर आएसे फर्दर आगे चलोगे, X की पावर 1 का कोफिशन क्या होगा, A1 होगा, और यहां पर कुछ भी नहीं है, तो हम क्या मान सकते हैं, देखों यहां पर, यह वाला जो ताम है न, यहां पर variable है यह वेरियबल नहीं होता, उस टर्म को क्या बोला जाता है? constant term बोला जाता है, तो constant term एक्चल में किसका कोफिशन बान सकते है, X की पावर, जीडो का कोफिशन तो यह वाले सारे के सारे, जो है, कोफिशन के, respectively, इन सभी के कोफिशन है, I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ ग योगी और लास्ट में जिसके अंदर कोई वेडियोबल नहीं होता इसको कॉंस्टेंट हम बोला जाता है इसको भी नोट कर लीजिए नेक्स स्लाइड पर हम लोग कुछ क्यस्टन को सोल करते हैं अब हम देखते हैं कि यहांसे क्यसे बनाया जा सकते हैं तो देखो क्या है कि identified polynomial in the following यह कुछ मैंने यहाँ पर algebraic expressions लिखें इन algebraic expressions में से हमारे को क्या करना है polynomials कॉन कॉन से polynomial है कॉन कॉन से नहीं है तो अभी मैंने समझाए कि polynomial की जो उन वेडियबल्स की जो powers है, वो powers क्या होनी चाहिए, बस whole number होनी चाहिए, अगर variable की power whole number है, इसका मतलब कि वो वाले जो expressions होंगे, algebraic expression, वो क्या कहलाएंगे, polynomial होंगे, otherwise नहीं होंगे, तो हमारे को इन सब में हो ही करना है, हमें variables को भूणना है, variables को पुछ करना है, variables की power को होंगे तो देखो पहले वाले केसमें आपर वेरियेवल यहां आपकुछ भीणी है यहां पर पावर तो हैं यांपर बावर यहां पर कैस्पूह मान सकते हैं कि उसकी ओफेक्षाई रही हो टो वेरियृत की पावर होल नमबर बेंसे होल्ग मतलब 0, 1, 2, 3, इनी में से कई आ रही हो, तो बोल सकते हो कि क्या है, यह वाला बेरियम, यह वाला जो LGB के expression है, यह polynomial होगा, तो I hope आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा, कि इसके सभी की power इनी में से आ रही है, तो यह क्या होगा, यह polynomial होगा, अब इसको चेक करें, तो देखो, यहाँ पे power कितनी है, 3 है, यहाँ पे power 2 है, यहाँ पे x क्या root है, square root है, square root का मतलब मैंने बताया है, तो power 1 upon 2 है, यहाँ पे कितनी है, 0 है, तो जैसे ही power fraction में आ जाती है, तो हम बोलेंगे, कि यह वाला, जो expression है, polynomial, नहीं है, इसके बाद में इसको करें, तो यहाँ पे पदे को x की power 2 है, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे कुछ भी नहीं, यहाँ जीरो है, तो यह भी whole number में से आ रहा है, I hope यह चीज भी आप लोगों की समझ में आ गई होगी, फिर हम बात करें इसको, तो x की power 2 है, यहाँ पे x की power 1 है, यहाँ पे नीचे x है denominator में, जब इसको उपर लेके जाओगे, तो यह x की power उपर जाके क्या हो जाएगी, minus का 1, यहाँ पे x की power कुतनी है, 1 है, तो यहाँ पे negative हो गई, अभी हमने बेखा था, कि whole number हो नीची है, यहाँ इसको हम क्या बोल सकते हैं, non-negative integer भी बोल सकते हैं, तो यह वाली तो non-negative नहीं होगी, यह तो negative होगी, तो non-negative integer होना चाहिए, तो non-negative integers, तो यह वाला expression भी polynomial नहीं होगा, क्यों कियोंकि यहाँ पे x की power कितनी होगी, फिर अकर हम इसकी बात करें, तो देखो, x की power 4 है, यह तो direct ही साफ साफ ही दिख रहा है, कि यहाँ पे क्या हो गया, x की power 3 by 2 हो गई, और यहाँ पे x की power कितनी है, minus 1 है, नेगेटिव भी है, fraction भी है, तो यह भी कभी polynomial नहीं हो सकता, फिर इसको check करके देखे, तो देखो, यहाँ पे नीचे x की power कितनी है, minus की 1, जो कि ऊपर जाके क्या हो जाएगी, plus की 1, तो 2, plus 3, x की power 1 हो जाएगी, और plus 4x, अब देखो, यहाँ पे जो भी variable है, उन सब की power क्या, whole number आ रहे है, कि यहाँ पे 0 है power, यहाँ पे 1 होगी, यहाँ पे 1 होगी, तो यहाँ पे सब की power क्या आ रही है, whole number आ रही है, तो हम बोलेंगे कि यह भी क्या है, यह polynomial है, I hope यह चीज आप लोगों के समझ में, आ रही होगी, बस दिमाग में बिठा लेना है, कि powers क्या होनी चाहिए, whole number होनी चाहिए, फिर हम इसको करके देखें, तो देखो, यहाँ पे ऊपर x की power 3 by 2 है, नीचे x की power 1 by 2 है, क्योंकि square root है, यह निए power 1 by 2 है, तो अब direct देखोगे, तो ऐसा लगेगा, कि यह क्या है, हमारा 1 by 2, 3 by 2 दिख रहा होगा, तो वैसे ही बोल सकते हैं, कि direct क्या बोलेंगे, कि polynomial नहींगे, लेकिन इसको further solve करना पड़ेगा, solve कैसे करना पड़ेगा, यह x की power 1 by 2 उपर जागे, माइनस का हो जाएगा, तो उपर क्या हो गया, 2 x की power 3 by 2 पहले से था, और माइनस का 1 by 2 हो रहा है, जब पावर से आप लोगोंने power and exponent वाले पड़े होंगे, 8th किलास में भी पड़े होंगे, 7th में भी, 9th में भी, ठीक है, तो जब क्या होता है, यहाँ पर भी base x है, यहाँ पर भी base x है, दोनों की power different है, और दोनों divide में लिखे हुए है, तो power subtract हो जाती है, तो 3 by 2 minus 1 by 2 करेंगे तो कितना, और यहाँ पर x की power 2 चली रहा है, तो LCM कितना आएगा, 2 आएगा, फिर 3 minus 1 किया, तो plus x square, यहाँ पर 3 minus 1 कितना होगा, 2 होगा, 2 में 2 का divide करेंगे तो बन आएगा, तो यहाँ इसको further सोर कलने पर actual में कितना आगया, यह बन गया, जब यह बन गया, तो क्या यहाँ पर, अब इस final result को देखोगे, कि यहाँ पर power क्या है, हमारी whole number है या, नहीं है, तो यहाँ पर power 1 है, यहाँ पर 2 है, तो हम बोलेंगे कि यह यह वाला expression भी क्या है, हमारा polynomial होगा, अब यह वाला expression और यह वाला expression इसको ध्यान से समझो, इसमें power, यह देखो, x plus 1 something है, तो इसको हम उपर नहीं ले जा सकते, अकर अकेला x होता तो हम उपर ले जा सकते थे, यहाँ पर x minus 1 है, क्यों? क्योंकि इसको हम उपर नहीं ले जा सकते, तो अभी दिमाग में रखो कि यह rational functions होते है, rational functions क्या होंगे, कभी भी polynomial नहीं होंगे, आगे जाके 11th class में आप लोग इसको इसको देखते हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को नीचे x तिख रहा होगा, जैसे नीचे x तक दिखते ही दिमाग में क्लिक होता है, कि यह polynomial नहीं है, लेकिन हमें इसको थोड़ा साथ देखना पड़ेगा, कि क्या होगों सोल हो सकता है, तो यह x इसमें भी divide होगा, इसमें भी divide होगा, तो x square x के भी नीचे है, और x के भी denominator में आएगा, और यह x के पावर 4 के भी denominator में आएगा, यहँ से 1 x स 1 x कटके, यह यहां पे x स 1 x दिवाइड होगा, यहां पर 3 x बचके, तो यहां पर x बचा, यहां पर 1 आया, और 3 x की पावर 3 आई, आप देखो इसके हिसाब से सोचो, कि इसके साब से क्या होगा तो यहां पर देखो power 1 है यहां पर 0 है यहां पर 3 है whole number में से आ रही है तो हम बोलेंगे कि यह भी क्या होगा I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ गई होगी इसको भी आप note कर लीजिए इसी के साथ आज का हमारा lecture खतम होता है आज के lecture को आप अच्छे से देखना वीडियो को अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना आपने दोस्तों के साथ सेर करना साथ ही चेनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अपने खुद के handwritten notes बनाना जिससे कि long time तक के लिए क क्या हो आप लोगों को यह चीजे याद रह सके इसके साथ ही हमारे चेनल का बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आगे आने वाले सभी वीडियो के notification आपको मिलते रहें तब तक के लिए thank you